तो दोस्तों इस वक्त की बहुत ही बड़ी खबर निकल के आ रही है। इस छात्र एवं छात्राएं जो 2022 में फाइनल बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता देना चाहते हैं कि जैसा कि हम ऑलरेडी पिछला वीडियो में बता कर रखे हैं कि सेंटअप एग्जाम का डेट जारी कर दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, जिन्हें भी नहीं मालूम है आपको फिर से बता दिए इस वीडियो के जरिए। और साथ ही साथ आप सभी को बता दें कि सेंटअप एग्जाम में आपका एग्जाम किस तरह से लिया जाएगा और क्या क्या परिवर्तन देखने को मिलेगा, पैटर्न में क्या बदलाव देखने को मिला, पूरा जानकारी इस वीडियो के अंदर हम दे दिए हैं। उसके लिए वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक बने रहना होगा, तभी जाकर के पूरी जानकारी अच्छी तरह से मिलने वाली है। और फाइनल बोर्ड में आपको कैसा सिलेबस रहेगा दोस्तों, पूरी जानकारी अच्छी तरह से इस वीडियो के अंदर मिलने वाली है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन इससे पहले आप सभी को बता दें, चैनल पर पहली बार जुड़े तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। तो आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। तो फ्रेंड जैसा कि आप सब यहाँ पे देख पा रहे हैं, इस बार इंटर सेंटर परीक्षा का भी एडमिट कार्ड देगा बोर्ड। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को पता है कि ऑलरेडी हम पिछला इन्फॉर्मेशन में बता दिए कि सेंटअप एग्जाम का डेट जारी कर दिया गया है। और साथ ही साथ आप सभी को बता देना चाहते हैं दोस्तों कि सेंटअप जब एग्जाम होगा उसका एडमिट कार्ड भी बोर्ड ऑफिस के द्वारा जारी किया जाएगा। तो दोस्तों आप सभी को बता दें, यहाँ पे साफ साफ बता दिया गया है कि इंटर सेंटअप परीक्षा में इस बार स्कूल कॉलेज फर्जीवाड़ा नहीं कर पाएंगे। इंटर परीक्षा 2022 में शामिल होने वाले परीक्षार्थियों के लिए बोर्ड इस बार सेंटअप का भी एडमिट कार्ड जारी करेगा। जी हाँ दोस्तों, बता दें कि आपका जो सेंटअप एग्जाम होता था उसमें किसी और स्टूडेंट के बदले कोई और स्टूडेंट जा करके बैठ करके एग्जाम दे देता था, लेकिन इस बार ऐसा नहीं देखने को मिलेगा। इस बार आपका एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा, जो स्टूडेंट का एडमिट कार्ड रहेगा वही स्टूडेंट एग्जाम दे सकते हैं। जैसा कि दोस्तों बता दें, इंटर परीक्षा के लिए रजिस्ट्रेशन कराने वाले सभी नियमित और स्वतंत्र कोटि के छात्र छात्राओं को सेंटर परीक्षा में शामिल होना अनिवार्य किया गया है। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता देना चाहते हैं कि सेंटर परीक्षा में सभी को शामिल होना अनिवार्य कर दिया गया। अगर आप सेंटर परीक्षा नहीं देते हैं तो आपको फेल कर दिया जाएगा, यानी कि आपको फाइनल बोर्ड एग्जाम देने की अनुमति नहीं मिलेगी। जैसा कि दोस्तों आप सभी को बता दें कि अब तक यह सेंटर परीक्षा स्कूल कॉलेजों के स्तर पर ही होती रही है। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें कि सेंटर परीक्षा जो है स्कूल कॉलेज के स्तर पर होती आ रही है, लेकिन दोस्तों स्कूल कॉलेजों परीक्षा कराए या ना कराए, छात्र परीक्षा में शामिल हो या ना हो, इनकी सूची बोर्ड को भेजी दी भेज दी जाती थी। जैसा कि दोस्तों पहले ऐसा होता था कि अगर एग्जाम हुआ ना हुआ, सारा इन्फॉर्मेशन बोर्ड ऑफिस के पास भेज दी जाती थी, लेकिन दोस्तों इन सभी धांधली पर बोर्ड ने नकेल कस दिया है। जी हाँ दोस्तों, ये सब नकेल को देखते हुए बोर्ड ऑफिस की तरफ से एक इन्फॉर्मेशन लिया गया है, कड़ा एक्शन लिया गया है कि आप सभी को सेंटअप एग्जाम में हर हाल में भागीदारी निभाना है। अगर सेंटअप एग्जाम नहीं देते तो आपको फाइनल बोर्ड एग्जाम देने की अनुमति नहीं मिलेगी। दरअसल दोस्तों यहाँ पे साफ से बता दिया है कि विद्यार्थी परीक्षा देंगे, इंटर की परीक्षा सदर अनुमंडल में सबसे अधिक 60 केंद्रों पर ली जाएगी आएगी। तो दोस्तों हम आप सभी को बता देना चाहते हैं कि आपका सेंटअप एग्जाम जो है आपका 19 अक्टूबर से शुरू होने वाली है। तो दोस्तों इस वीडियो के अपने पास अपने दोस्तों के पास ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जो 2022 में फाइनल बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं। अगर सेंटअप एग्जाम नहीं देते हैं तो 2022 फाइनल बोर्ड एग्जाम देने की अनुमति नहीं मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पे सारी जानकारी अच्छी तरह से मिल गई होगी। तो वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट में। थैंक यू दोस्तों।